ये कितने दिन करोगे? सालों बिता दिए और आज भी यही बात करते हो कि जो मेरे मन में था वो भगवान ने बोला। कभी अनुभव की बात नहीं करोगे? रोज़ घर में कमज़ोर पड़ोगे, वीक होगे, फिर यहाँ भगवान निवृत्त करेंगे, फिर आप खुश हो जाओगे। खिलौना हो क्या? या ज्ञान को खिलौना समझ लिया है? एक बार भूल हो गई, दो बार भूल हो गई, रोज़ रोज़ भूल क्यों करते हो? ज़रूर बने होंगे तो फिर आपको विचार देना पड़ा होगा ना कि मैं नहीं हूँ, मैं हूँ कुछ, ये भाव आया होगा ना। इतने दिन से बन के चल रहे हो, कोई विपरीत कारण बना नहीं, तो मन को लगा शायद सब सही जा रहा है, लेकिन एक विपरीत कारण बन गया, परेशानी खड़ी हो गई। फिर विचार दिया ना मैं पत्नी, ना मैं माँ, ना मैं फलाना। पहले क्यों बने थे? पहले बने क्यों? इस बात का उत्तर लेके आओ। रोज़ बन जाते हो और फिर बैठ के मिटाते रहते हो। छोटा बच्चा होता है, बार बार गलत लिखता है, फिर रबड़ लेके मिटाता रहता है। तुम लोग छोटे बच्चे हो क्या? रोज़ रबड़ लेके ही बैठे हो, फिर मिटाया, फिर मिटाया, फिर मिटाया। मिट जाता क्यों नहीं है? जहाँ पहला ही ख्याल उठा उसके साथ ही ये विचार क्यों नहीं आ गया? आप लोग कहते हो मन चला। मन चला को पकड़ा कभी आपने? मन चला क्या होता है? मन चला व्यक्ति होता है चंचल, मन चला व्यक्ति होता है किसी की ना सुनने वाला। और मन चला का दूसरा अर्थ और है, भाई सीरियल कितनी देर चला, पिक्चर कितनी देर चली, आप बोलते हो मन चला। ये मन चला तो ये थोड़ी देर नहीं चला होगा, इसके काफ़ी लंबा एपिसोड होगा, पिक्चर होगी इसके पास। काफ़ी दिन से मैं चुप हूँ, आप तो चुप हो, मन तो चुप नहीं था। काफ़ी दिन से मैं टोक नहीं रहा था, लेकिन मन तो टोक रहा था। काफ़ी दिन से आप कुछ नहीं कह रहे थे, मन तो कहना चाहता था। आपने इतना लंबा समय मन को रोकने की कोशिश क्यों नहीं की किसी विचार से?
मन चला मना ड्यूरेशन रही होगी। <clears throat> जब कोई भी आके बताता है मन चला, अदरवाइज कहते हैं बस ख्याल आया। पर जब आप कहते हो मन चला तो कुछ ड्यूरेशन तो है ना, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, बीस दिन, एक महीना, दो महीना ड्यूरेशन है। इतने दिन मन को सहते रहे, क्यों सहन किया मन को? क्यों नहीं हटाया ज्ञान से? जब तक जगत के चिंतन लय नहीं होंगे, आत्म चिंतन तो नहीं टिकने वाला। कुछ भी कर लो, आत्म चिंतन उसके अंदर टिकेगा जिसके अंदर जगत का चिंतन नहीं है। आप लोगों को घर गृहस्थी भी चलानी है, मुखिया चौधरी भी बनना है, सारा अपने अकॉर्डिंग भी चलाना है और आत्मा में निष्ठा भी करनी है। कैसे होएगी आत्मा में निष्ठा? ज्ञानी तो ना किसी की विक्षेपता का कारण बनता है, ना किसी से विक्षेपता में आता है। दोनों ही बातें गलत हैं। अगर आप किसी से विक्षेपता में आ रहे हो तो भी तो आपकी गलती है ना, मूर्ख हो आप, क्यों आ रहे हो? किसी से विक्षेपता में आने का क्या मतलब? एक बार चीते और गधे में किसी बात पे झगड़ा हो गया, बहसम बहसी हो गई बड़ी। शेर के पास जंगल का राजा फैसला लाया गया, भाई बताओ क्या करें? शेर ने बोला ठीक तो चीता है, बात तो सही चीते की है, फिर भी चीते को सजा दो। अरे भाई जब चीता सही है तो चीते को सजा क्यों? बोला इसने गधे से बहस क्यों की, वो तो गधा है, कुछ भी कह सकता है, गधे को अलाउड है, लेकिन इसने गधे से बहस की, इसको सजा दो। अब जिन लोगों ने SATSANG नहीं सुना, ज्ञान में नहीं है वो लोग, आप उनको बदलना चाहते हो, सुधारना चाहते हो तो सजा आप ही को मिलेगी। आप क्यों आते हो उनसे विक्षेपता में? गुरु ने रोज कहा ना, ज्ञान क्या है? सफेद चादर ओढ़ के सो जाओ। क्यों नहीं सोते हो सफेद चादर ओढ़ के? कौन से सिस्टम चलाने हैं? अपना मन तो गुरु के सिस्टम में चलता नहीं। अब ये गुरु का सिस्टम है, घर जाके सिस्टम चलाओ। फिर जब आपका अपना मन गुरु के सिस्टम में नहीं चल रहा, आप दूसरों को काहे सिस्टम में चलाने में लगे हो?
बिना मतलब सिर देते हो ना ओखलियों में, है कुछ बात। और आज अगर आप उनको चलाना चाहोगे, क्या कल वो लोग आपको चलाना नहीं चाहेंगे? अब कहाँ जाएगी आत्माकार वृत्ति, कहाँ चल पाओगे गुरु की आज्ञा में, कहाँ हो पाओगे माया रहित? रोज आपको कहा जाता है घर जाके मौन धारण कर लो, चुप होके बैठो, चलने दो जो चल रहा है। तुमने अपने फर्ज पूरे कर दिए ना, अब अगले अपने आप चलें। लेकिन आप लोगों को बीमारी है, घर जोड़ के रखूं, चार बेटे हैं तो चारों को जोड़ के रखूं, दो हैं तो दो को जोड़ के रखूं, घर इकट्ठा रहे, अलग ना हो। वो तो दुनिया की चली आई है रीत, कोई आपके घर नई बात हो रही है। आराम से बैठ जाओ। क्या आप अपनी दरानियों जेठानियों से अलग नहीं हुए? आपका आदमी नहीं अलग हुआ अपने भाइयों से? तो आपके बेटे हो जाएंगे तो क्या नया हो जाएगा? बिना मतलब की कोशिश है ना, ऐसे ही दिमाग खपाए रखते हो अपना, फिर बोलते हो ज्ञान पक्का नहीं होता। भगवान पूछते थे आत्मा कहाँ टिके? चिंतन में तो तुम्हारे जगत है, आत्मा कहाँ टिके, भगवान कहाँ टिके? जगह ही नहीं है कोई। भगवान के टिकने की कोई जगह ही तो नहीं है कि भगवान टिक जाए कहीं पर। पूरा समय आपके अंदर जगत का बवंडर चलता ही रहता है। क्या करोगे? मान लो घर संवार लिया, सिस्टम चला लिए, फिर क्या? फिर आपकी मुक्ति हो जाएगी? उल्टा अभी मनपसंद माहौल नहीं है, शायद वैराग उठता हो। जब अपने अकॉर्डिंग सब कुछ दिखने लगेगा, आसक्ति बढ़ेगी, विरक्ति बढ़ेगी। आप जरा खुद फैसला कर लो। अगर हमारे अकॉर्डिंग सब हो जाए, आसक्ति बढ़ेगी, विरक्ति बढ़ेगी। अभी तो उल्टा है सब, तो भी आसक्ति कटती नहीं। नहीं है मेरे मन के अनुसार तो अंदर खटाई आ जाए, भाई छोड़ो परे अपना, चलो हम तो भगवान की तरफ मुंह करें। अभी तो विपरीत परिस्थिति में भी वैराग नहीं पैदा हो रहा, फिर जब अनुकूल हो आएंगी हालतें, क्या आपको उम्मीद है आप छूट पाओगे? ना भीतर से मुक्ति होनी है, ना बाहर से मुक्ति होनी है। कभी ये भी सोचा करो, कहीं परमात्मा ने ये मेरे पर कृपा तो नहीं की है।
ऐसा माहौल बना के मेरे मन के विपरीत खेल करके भगवान कहीं मुझे ही तो खटाई नहीं देना चाहता है, ये तो विचार नहीं आता। आना ये विचार चाहिए कि भाई हो सकता है भगवान मुझे ही वैराग देना चाहता हो, पर आप वैराग लेने की बजाय रिपेयर करने पहुंच जाते हो। और जब ठीक करने जाओगे तो अधिकार, अधिकार से मिलना है धिक्कार, फिर रोते हुए यहां आओगे। और चलो चार बार तो हम चुप करा चुके हैं, अब अगर रोते हुए आए तो जूता डंडा यहां भी तैयार है, फिर तो हम भी कूटेंगे पकड़ के कि भाई रोज रोज का क्या तमाशा बनाया है। सबसे मन हटा के अर्जुन मेरे में मन रख, ये क्यों नहीं समझ में आती बात? कब भूलोगे मेरा घर, मेरे बच्चे, मेरे बेटे, मेरी बहुएं, कब भूलोगे ये? कब सिमरोगे राम? तुम्हारी सृष्टि में सिर्फ भगवान तो नहीं है ना, इसका मतलब है तुम्हारी सृष्टि में सिर्फ भगवान है। जैसे भीलनी की सृष्टि में, मीरा की सृष्टि में सिर्फ और सिर्फ भगवान है। तुम्हारी सृष्टि में कितनी खलकत है, तो कौन बनेगा तेरा और तू किसका बनेगा? ये तो तुम अपने को धोखा दिए बैठे हो ना। जब तुम्हारी यहाँ की सरकार ही एक नोट बदल रहे हो तुम निशान लगा दे रही है, तो तुम्हारे पर कितने निशान है, भगवान कैसे अपना ले? कितने निशान लगवा रखे हैं? और ये नहीं कि उन्होंने लगा रखे हैं, निशान तो तुमने प्रसन्नता से लगवा रखे हैं, तभी तो उनको कहते हो बेटा मैं मां हूं, बेटा मेरा भी घर है, बेटा मेरा भी ये दिल करता है। पति को कहते हो पत्नी हूं, बेटों को कहते हो मां हूं, बहुओं को कहते हो सास हूं। ये सारे निशान तो तुम बढ़ बढ़ के लगवा रहे हो। क्या आओ आओ लगाओ मेरी एक एक उंगली पे निशान। ये तो अभी भी शुक्र करो भगवान तुम्हें अपना रहा है, वरना तुम्हारे रोम रोम पे निशान है। जड़ माया, चेतन माया, सबके निशान लगे हुए हैं। भगवान चाहे तो एक मिनट में बोले गेट आउट, तुम मेरे योग्य ही नहीं हो। फिर भी कृपा करता है कि चलो आओ बैठो, मैं तुम्हें अपनाता हूं। पर अब तो गद्दारी ना करो ना भगवान से।
कि संसार में गए संसार के हो गए, भगवान के सामने आए भगवान के हो गए। ये गद्दारी क्यों करते हो? एक तरफा होके चलो, शुद्ध होकर के चलो, अपने आप को भी मजा आएगा। और सच्चाई ना बहुत बड़ी यही है, हमें दुनिया नहीं पकड़ती, हम दुनिया को पकड़े हुए हैं। हमें कोई नहीं पकड़ता, सब झूठी बातें करते हैं, हमें ये नहीं छोड़ता, हमें वो नहीं छोड़ता। कौन नहीं छोड़ता? बच्चों को अगर तुमसे सुख नहीं आएगा ना, वो अलग मकान जाके लेंगे और रह भी जाएंगे। वो नहीं परवाह करेंगे तुम्हारा बुढ़ापा, तुम कैसे रहोगे, वो अपना गए। इसका मतलब साफ है कि हमसे लारप्पा किसी का नहीं, हम पकड़े हुए हैं। दुनिया ने मुझे नहीं पकड़ा, दुनिया को मैंने पकड़ा है। अगर मैं अपनी पकड़ ढीली कर दूं तो दुनिया तो पहले ही जान छुड़ाए बैठी है। सब चल रहे हैं ना अपने अनुसार। इसका मतलब तुम्हारे अकॉर्डिंग कोई नहीं चलना चाहता। इसका मतलब कोई ये परवाह भी नहीं करना चाहता कि तुम क्या सोच रहे हो। सब चल रहे हैं अपने according. They are free. Free है ना वो, बिल्कुल आज़ाद हैं तुमसे, पूछने भी नहीं आते हम ये करें या ना करें। अच्छा, अभी एक छोटी सी बात है, तुम्हारे में से किसके बच्चों ने बताया कि हमने कितने हजार के नोट बदलवाए हैं? है श्रवण कुमार एक भी जिसने बताया हो माँ मैं इतने पैसे बदलवा लाया हूं, तेरे को चाहिए खर्चा ले ले। ये कहेंगे आपको कितने चाहिए, बोलो बोलो आपको कितने चाहिए, आप पकड़ो बस, आपकी बात खत्म, है ना। They are absolutely free. पूछते हैं हम पिक्चर जाएं कि ना जाएं, पूछते हैं ससुराल जाऊं कि ना जाऊं, बताओ। सब पूरे पूरे आजाद हैं। जब अगले आजाद हैं, तुम फिर भी फंसे हुए हो। इसका मतलब बांधा उन्होंने नहीं है, बांधा तुमने। उन्होंने नहीं बांधा हुआ, तुम बंधे हो। तुम्हें डर लगता है ये मेरे को छोड़ ना जाएं, ये अलग ना हो जाएं, ये ऐसे ना हो जाएं। भाई ये तो हर घर की रीत है। पहले बहू आती है तुम ही कमरा देते हो, उसके बाद फ्लोर देते हो, उसके बाद वो घर से बाहर जाते हैं, तो रीत है।
पहले आती है तो एक कमरा खाली कर देते हो बहू को, शादी के बाद बेटा इस कमरे में रहना। फिर दूसरे की शादी करनी है, चल तू अब ऊपर का फ्लोर ले ले, छोटी आएगी वो मेरे साथ रह जाएगी। तो छोटी को भी फ्लोर चाहिए। थोड़े दिन में फ्लोर से भी गुजारा नहीं, एक कहेगा मैं जा रहा हूँ, दूसरा कहेगा मैं जा रहा हूँ। तुमने जो मकान बनाया उसमें तुम रहो, भूत बंगला है रहो उसमें। सब आजाद। फंसा कौन है? मेरा मन। मुझे कोई नहीं फंसाना चाहता, बल्कि कोई साथ भी नहीं रखना चाहता। लेकिन मेरा मन पूछता है फिर अच्छा तुम अपना अपना तो घर ले रहे हो, हमारा फैसला किया है, हम कहाँ रहेंगे? बड़ा रखेगा, छोटा रखेगा, छह महीने रहेंगे, तीन महीने रहेंगे। देखा, वो लोग तो अपनी आज़ादी कर लेते हैं, आपका मन फिर फंसता है, फिर अटकता है, फिर उलझता है, फिर परेशान होता है। बंधन कहाँ पर है? मेरे मोह में बंधन है, मेरी आसक्ति में बंधन है। बाहर संसार में कहीं बंधन है नहीं, बंधन हमने बनाया है, क्योंकि हमें आत्मा के निश्चय का ज्ञान ही नहीं पक्का होता। ये तो जब हालत आ गई, मैं माँ नहीं, मैं पत्नी नहीं, अच्छा कौन हो तुम? कौन हो फिर? तुम पत्नी नहीं हो, तुम माँ नहीं हो, फिर तुम कौन हो? <clears throat> मैं आत्मा हूं। ये क्षणिक विचार है, मैं फलाना नहीं, मैं फलानी नहीं। लेकिन स्ट्रांग में स्ट्रांग विचार क्या है? बड़े में बड़ा विचार क्या है? मैं आत्मा हूं। और जब तक आत्म विचार पक्का नहीं करोगे, ये जगत की खेचल तो खत्म होने की नहीं। कुछ भी कर लो, ये जगत की खेचल अंदर चलेगी। और जिसको जगत की खेचल पसंद है वो गुरुमुख नहीं है। जिसको संसार का शोर पसंद है वो गुरुमुख नहीं है। जिसको अभी संसार से कुछ चाहिए वो गुरुमुख नहीं है। गुरुमुख माना जो प्रलय करके बैठा है, सब विश्व मटिया मेट कर जो आप भी है मिट गया। ज्ञान तो ये वाला है। जब आपको रोज गुरु कहता है नकारो, नकारने के साथ स्वीकारो, नकारो क्या? मैं ये तन नहीं हूँ, मैं ये मन नहीं हूँ, मैं ये बुद्धि नहीं हूँ, मैं ये प्राण नहीं हूँ, मैं पांच कोश नहीं हूँ, मैं तीन अवस्थाएं नहीं हूँ, मैं पांच तत्व नहीं हूँ। नकारो, पर इसके साथ ही स्वीकारो मैं शुद्ध हूँ, मैं बुद्ध हूँ, मैं चेतन हूँ, मैं आनंद स्वरूप हूँ, मैं संबंध रहित हूँ, मैं तीन गुणों का ज्ञाता हूँ, मैं दृष्टा हूँ, मैं दृश्य से जुदा हूँ। ये भी तो स्वीकारना है। हालत आने पर केवल इनकारने से काम नहीं चलेगा। स्थिति में स्थिरता लाने के लिए आत्मबुद्धि स्वीकारनी पड़ेगी, काम ही तब बनेगा। नकार तो लिया, टेम्परेरी इलाज है, मैं ये नहीं हूं, मैं ये नहीं हूं, मैं ये नहीं हूं, टेम्परेरी इलाज हो गया। लेकिन फिर क्या पक्का किया जाए जो दोबारा ये अध्यास ना जागे? उसकी तरफ तो विचार नहीं करते आप, उसका भी तो विचार करो। आर्टिफिशियल चूड़ियां उतारी तो अब गोल्ड तो पहनो भाई, कहीं जाना है फंक्शन में, कुछ है, आर्टिफिशियल या कांच की चूड़ियां उतारी आपने, पर उसी टाइम साथ के साथ अपनी डायमंड की, गोल्ड की चूड़ियां तो पहन लेते हो। अब यहां आपको ये अकल क्यों नहीं आती? घर की आपने नाइट सूट उतारा, पार्टी में जाने लगे, फटाफट ड्रेस सुंदर सी डाल लेते हो, बाथरूम स्लीपर उतारे, फटाफट सैंडल पहन लेते हो। यहां पर जो आपने इनकारा, क्या उसके साथ स्वीकारा कुछ? जब तक वो स्वीकारोगे नहीं, ये इनकारने का झगड़ा चलता रहेगा। क्यों? क्योंकि मेरी आत्मा में सतबुद्धि नहीं है, देह में सतबुद्धि है। थोड़ी देर के लिए चलो विचार दे के सोचते हो काम बन जाएगा, लेकिन नहीं बनेगा। काम कब बनेगा? जब आप अपने स्वरूप के निश्चय में आएंगे। मैं आत्म रूप हूं, जब तक ये निश्चय की जोत नहीं जलेगी तब तक तो अंधेरा जाएगा नहीं। आप लोग तो उल्टा काम कर बैठे, जो एक दिया जलाए बैठे थे, मैं ये हूं मैं ये हूं, उसको भी फूंक मार बैठे, और दूसरा दिया जलाया नहीं। अब क्या करोगे? और ठोकर खाओगे। आत्म अभ्यास किया, ये कमी किस चीज की है? आत्म अभ्यास की कमी है। खाली कहने से बात नहीं बनती, मैं ये नहीं मैं ये नहीं, तो वो मन सोचता है फिर कुछ तो हूं, वो दोबारा वही बन बैठता है। रिप्लेसमेंट तो देना पड़ेगा।
एक मिनट भी आप अपने शरीर को ऐसे छोड़ते हो? भाई वो कपड़े भी उतार दिए, दूसरे भी ना पहने, एक मिनट भी रिप्लेसमेंट के बिना छोड़ते हो? और पार्टी से आए फटाफट वो उतारे तो वो पहन लिए, नहीं छोड़ते ना शरीर को ऐसे। फिर फिर आपने अपने निश्चय में कैसे अधूरापन लाया, ये भी तो विचार करो। तुरंत अपने को आत्म विचार से आपने स्ट्रांग क्यों नहीं किया? और जब तक आपका अंदर वाला निश्चय नहीं स्वीकारेगा ना, संशय खत्म नहीं होगा। क्षणिक हो जाएगा, विचार दे लोगे खत्म हो जाएगा, लेकिन जो निश्चय टिकने के बाद संशय का छेदन होगा वो ऐसे नहीं हो पाएगा। निश्चय तो पहले पक्का करना पड़ेगा। निश्चय कोई भी रखो, आत्मा का रखो, सन ऑफ गॉड का रखो, भगवान से प्रेम का रखो, मतलब एक रिप्लेसमेंट हमको अपने आप को देनी पड़ेगी, उसके बिना गुजारा नहीं होगा। जितना मर्जी कोशिश कर लो। भजन में भी लाइन आई, प्याले सभी तोड़ के मैं खाने फोड़ के, अपने में जा घुसा है वो दुनिया को छोड़ के। अगर दुनिया छोड़ी तो अपने में घुसा, ये नहीं कि बस दुनिया छोड़ दी खाली, नहीं, अपने में घुसना जरूरी है। एक देह के संशय के साथ हजारों संशय पड़े हैं, आत्म निश्चय के बिना वो खत्म ही नहीं होने के, रोज याद आएगा। अब गीता भगवान ने तो बोला वत कुआरे हो जाओ, अब तुम कैसे होएंगे वत कुआरे? तुम्हारे अंदर तो इतना जगत, तुम्हें तो घर ठीक करना है, संसार चलाना है, क्या क्या करना है, अब कैसे तुम्हें वत कुआरा बनाया जाए? मुश्किल काम है तुम्हारे लिए। लेकिन वत कुआरा माना आत्मा, एक आत्माकार है जो अपने में कुछ मानेगा नहीं, वो यहीं से ही मुकर जाएगा तो मैं पैदा भी हुआ हूं। आत्मा के निश्चय के बिना संभव ही नहीं है किसी चीज से मुकरना। दादाजी मुकर सके, तुम नहीं मुकर सकते। geeta bhagwan शादी करके मुकर गए, व्यवहार ही नहीं हुआ पति पत्नी का कभी, कैसे मुकरे? आत्मा के निश्चय से मुकरे। तुम्हें बोले मुकर जाओ, तुम्हारे लिए असंभव बात है, कैसे मुकर सकते हैं? पता तो है ही पैदा हुआ हूं, पता तो है ही शादी हुई है, पता तो है ही बच्चे हुए हैं। आप कहोगे मुश्किल है मेरे लिए मुकरना। आत्म निश्चय वाला मुकर सकता है। जब मैं शरीरी नहीं हूं, शरीर के साथ जो बीता वो इसका धर्म था।
सॉरी, जो बीता शरीर के साथ वो इसका धर्म था ना। जब तक मैं अपने निश्चय में नहीं हूं, ना ये मेरे से अलग और ना इसका धर्म मेरे से अलग, फंसे रहेंगे। कितनी कोशिश कर लेंगे तो भी फंसे रहेंगे। छुटकारा होगा जब अपने निश्चय में आएंगे। ना ना कहने से भी बात नहीं बनती। ये तो ऐसे थोड़ी देर के लिए खेलना हो गया। बच्चे को आप मारने लगो, गुस्सा करो, थोड़ी देर के लिए मान जाता है, अच्छा अच्छा मम्मी आगे से शरारत नहीं करूंगा, बस हो गया। फिर शरारत नहीं करता वो, फिर करता है। आपका मन क्या करता है? थोड़ी देर के लिए मान जाता है, हाँ हाँ मैं नहीं हूं, अच्छा मैं नहीं हूं। हालत ठीक होते ही दोबारा बन बैठता है कि नहीं बन बैठता है? आपने कभी साक्षी होके ये देखा कि मेरा मन दोबारा उस स्थिति को कैसे पहुंच जाता है? विचार किया कभी? दोबारा मैं कैसे वहीं खड़ा हो जाता हूं? दोबारा मैं कैसे वही निश्चय में आ जाता हूं शरीर के? ये आखिर रिवर्स प्रोसेस कैसे हो रही है? खोजा है? कैसे वापस जा खड़े होते हैं? क्योंकि गुरु ने दो बातें बताई, मैंने एक पकड़ी और उस एक पे मैं घूम के फिर आ जाता हूं। अगर मैं दूसरी पर खड़ा होता तो पहले पे ना जाता ना, पर मैं दूसरे पे खड़ा ही नहीं हुआ। आत्मा की बात पर मैंने स्टैंडिंग ही नहीं की अपनी। मन को फिर आधार वही शरीर का मिलता है, वापिस आ जाता है। लौट के बुद्धू घर को आए। अब आप तो दुनियावी बातों में बोलते हो, लौट के बुद्धू घर को आए। सारा दिन बुद्धू तो हम बने हुए हैं जो लौट के फिर देह में चले जाते हैं। ये होता है लौट के बुद्धू घर को आए। जो घर बनाया हुआ है, जहां निश्चय टिकाया हुआ है शुरू से, लौट के बुद्धू घर को आए। क्यों? नया घर मिला नहीं। एक घर भी शिफ्ट कर जाओ ना, कोई दिक्कत हो जाए, कोई कहे भाई वापस उसी घर में चले जाओ, नहीं नहीं अब नहीं जाएंगे उस घर में, बेइज्जती होएगी, मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे, नहीं जाते हैं ना। ये शरीर रूपी घर में वापस कैसे चले जाते हो?
बार बार कैसे मुड़ जाते हो? क्यों नहीं निश्चय होता कि मुझे शरीर रूपी घर में भी मुड़ के नहीं जाना है? भगवान ने भी इतना अच्छा खेल बनाया। अगर एक शरीर धारण करता है आत्मा, वो शरीर यहीं जला दिया जाता है। कितना पसंद हो, समझो तुम्हें किसी की बॉडी पसंद है, भाई किसी बॉडी बिल्डर की बॉडी बड़ी पसंद है, तुम बोलो वो मर जाए मैं वहां घुस जाता हूं, वो शरीर मिल जाए मुझे, नहीं मिलेगा। कोई बड़ी खूबसूरत लेडी है, तुम्हारा मन करे ये तो इतनी सुंदर है, ये मरे ना तो मैं घुस जाऊं इसके शरीर में, नहीं घुसने देता भगवान, है ना? पक्का है ये नियम, उस शरीर में दोबारा नहीं जाने का है। फिर क्यों नहीं पक्का करते हो शरीर के भाव में दोबारा नहीं जाने का है? क्यों स्वरूप का निश्चय नहीं है? क्यों है ये सारा झगड़ा? मैं हूं, मेरा है, ये सब शरीर की बात नहीं है, फिर सारा झगड़ा है वहां का। तुम्हें तो इतना पक्का करना है ज्ञान कि बैठे भी रहो ना घर में, कुछ दिखे भी तो ना दिखे, हो भी रहा है तो भी नहीं दिखना चाहिए। तुम्हें दो रोटी मिल रही है ना, खाओ और आराम से सो जाओ। कितनी बार बात बताई, नीना मम्मी ने शिकायत की geeta bhagwan से गुरुजी के लिए, सारा दिन आपके पास दौड़ती है, सफाई नहीं करती, मैं घर जाती हूँ, घर गंदा होता है, मैं परेशान होती हूँ। geeta bhagwan ने क्या बोला था? अपनी चादर झाड़ के सो जाओ। अप्लाई की है बात? कितनी बार सुनी है, विचार आया घर जाके मुझे क्या करना, मैं अपनी चादर झाड़ के सो जाऊं। आप अगर लेट भी जाओगे ना तंग आके, फिर भी नींद नहीं आएगी, चिंतन चलेगा। बोलोगे चादर झाड़ के सो तो गई पर आराम आया तो नहीं, क्योंकि चादर झाड़ने का मतलब था विचार झाड़ के सो जा। बाहर की चादर तो झड़ गई, ख्याल तो झड़े नहीं, चिंतन तो झड़ा नहीं। वो पलंग पे साथी लेके सोए, अब लेटे तो पड़े हो पलंग पे, आंखें लगी हैं ऊपर छत पे, दिमाग चले जा रहा है, आंसू यहां यहां से बहते जा रहे हैं, क्रोध आता जा रहा है, मेरी चल नहीं रही है, पूरा पिक्चर का सीन बना हुआ है। ये तुमने ज्ञान धारण किया, चादर झाड़ के सोए तुम, पूछते फिर भी नहीं हो क्या आपने कहा चादर झाड़ के सो जाओ, हम तो झाड़ के सोए, शांति हुई नहीं है ना, कभी विचार किया।
विचार फिर भी वही करते हो और कहते हो चादर झाड़ के सो गया हूं। अरे चादर झाड़ के ऐसा सो जो विचार ना आए, बात सोचने में ही ना आए वो वाली। बेपरवाह बादशाह कब बनोगे? आत्माकार माना बेपरवाह, हर चीज से बेपरवाह होके जियो। मैं परवाह क्यों करूं संसार की? दुनिया जैसी चलनी है ऐसी चलेगी। अच्छा, तुम्हारा शरीर शांत हो जाएगा, फिर क्या करोगे? चलाने आओगे घर, सिस्टम ठीक करने आओगे, क्या करोगे फिर? तो क्या हो गया अगर जीते जी आंखें बंद कर लोगे? बस मुश्किल यही है, जीते जी आंख बंद नहीं की जाती। जबरदस्ती हम करवा भी दें ना, एक आंख खोल के थोड़ा सा देख लेते हो क्या हो रहा है, खबर तुम्हें सारी रहती है। और जब तक सांसारिक खबरों से बेखबर ना होगे काम नहीं बनेगा। बेखबर होके जियो, जो भी हो रहा है, सामने सामने भी कुछ हो रहा है बेखबर हो जाओ, साथ वाले कमरे में भी कुछ हो रहा है बेखबर हो जाओ। टीवी में भी तो सीन आती रहती है, बहू बेटे का झगड़ा हो गया तो क्या हो गया, टीवी में भी तो होता है, दिखाते नहीं मियाँ बीवी का झगड़ा हो रहा है तो क्या हुआ, तुम्हारा भी तो होता था अपने पति से, फिर क्या हो गया, उनका भी हो रहा है। अब तुम सोचोगे मैं जाऊं, मैं समझाऊं, अब गधों के नाल बंध रहे थे, मेंढकी गई तमाशा देखने, जान गवाई। उनको तो ठोके जा रहे थे कील से नाल पैरों में, मेंढकी गई तमाशा देखने, गधा उछला जोर से, मेंढकी आ गई नीचे, जान गवा बैठी। कई बार जान गवाते, मरते मरते बचते हो ना, क्योंकि वो उधर का रुख छोड़ के तुम्हारी तरफ हो जाते हैं। आजकल तो ये भी कहने का हाल नहीं कि बेटा बच्चे को डांट मत, मार मत, आप ही ने सिर चढ़ा रखा, आप ही की वजह से नंबर कम आए हैं, लो खाओ प्रसाद, अब चुपचाप बैठे रहो। और बैठ भी जाओगे चुपचाप अपने कमरे से कान बाहर, बच्चे को डांट रही है, मार रही है, क्या कर रही है। हमने भी बच्चे पाले, और पूछें तुम्हारे बच्चों से, नहीं मारते थे तुम? ऐसे दावे करते हैं झूठे झूठे। हमने भी बच्चे पाले हैं, तुम कोई नए पाल रहे हो? हमारे बच्चे भी तंग करते थे, हमें तो कभी गुस्सा नहीं आया। इतनी सती सावित्री और शांति की मूर्ति और प्यार की मूर्ति, SATSANG क्या करने आई थी फिर? पहले ही सारे गुण थे तुम्हारे अंदर, SATSANG क्या करने आए थे? कोई गुण नहीं था, झूठे दावे सुनाने के लिए।
वो बच्चे ने नहीं पूछा बाप से कि आपके नंबर अच्छे आते थे? बोला हाँ मैं तो फर्स्ट आता था अपनी क्लास में। रिपोर्ट कार्ड निकाल लाया, बोले तो आप फेल हो। झूठा दावा कर रहा था वो, पकड़ लिया बच्चे ने। तो झूठे दावे क्यों? मोह है ना, ये झूठे झूठे दावे भी करवाता है। अरे अगलों के बच्चे अगलों ने पालने पलने दो, क्या करना है तुम्हें? हर चीज में तुम्हें अपने वो चलाने की बीमारी है। कभी बोलोगे मैं घर चलाता हूं, मुझे टाइम से खर्चा दो, मुझे ऐसा करो, मुझे वैसा करो, कितनी बातों में किचकिच करते हो। उल्टा जान छुड़ाओ, बोलो अपना अपना संभालो। अब ये चाबी का गुच्छा देना बड़ा मुश्किल है। वो जो शुरू से तिजोरी की चाबी तुम्हारे हाथ में रही है ना, चाबी देनी बड़ी मुश्किल है। दे के जान छुड़ाओ। सिस्टम नॉन सिस्टम सबके अपने, हमें क्या करना। जो इतना ऊंचा ज्ञान सुनते हो ना, उस ज्ञान में मन लगा लो अगर, सच में सारी बातों से मन हट जाएगा। बहुत बड़ी सच्चाई ये है कि अभी ज्ञान में मन लगता नहीं है, वो रुचि नहीं आ रही जो आनी चाहिए, वो शौक नहीं आ रहा जो आना चाहिए। मीरा को सारा दिन भजन की मस्ती है, उसको पता ही नहीं चलता कुछ। आप खबर रखना चाहते हो, कब संन्यास लोगे, कब वैराग लोगे, कब हटोगे। देखो अगर तो उम्र तो आ गई है ना, नहीं आ गई है? गृहस्थ को छोड़ने की उम्र आ गई, वानप्रस्थ की उम्र आ गई, सन्यास की तरफ उम्र जा रही है, लेकिन आपने क्या एक भी कदम उठाया वानप्रस्थ की तरफ? ऊपर से आप लोगों ने ज्ञान को बदल रखा है। हमारे SATSANG में कुछ मनाही नहीं है। अगर मनाही नहीं है, इन्वॉल्व होने की आज्ञा हुई है कभी? अगर मनाही नहीं है, आप जाके इन्वॉल्व हो जाओ, ऐसी आज्ञा किसने दी है आपको? या आपने अपने मन से बना रखा है?
गुरु ने इन्वॉल्व होने की आज्ञा तो कहीं भी नहीं दे रखी, गुरु के सिवाय कहीं इन्वॉल्व ही नहीं होना है। अगर निष्काम में भी लगाया गुरु ने, यहां भी मना किया इन्वॉल्व किसी से नहीं होना। सबका सत्संग तक वास्ता हो तेरे से, इन्वॉल्वमेंट तेरी सारी गुरु से होनी चाहिए। तेरी हर खुशी, तेरा हर त्योहार, तेरी हर बात सिर्फ गुरु से जुड़ी होनी चाहिए, बाकी किसी से नहीं। तो गुरु ने तो ये समझाया था, आप लोगों ने अपने आप बना लिया, मना नहीं है, मना नहीं है, मना नहीं है तो सारा दिन दखल दें, तो ये तो आप पहले भी करते थे। फिर सत्संग सुन के क्या फायदा निकला है? सत्संग का सबसे बड़ा फायदा ही यही है, इंडिफरेंट, अनकंसर्न्ड, अनअटैच्ड, डिसइंटरेस्टेड। दादा के तो ये वचन है, ये वचन धारण किए, अनकंसर्न्ड, मेरा किसी से कोई वास्ता ही नहीं है, बेवास्ते हो गए। अब अगर वास्ता ना रखो तो शांति है, वास्ता रखने में अशांति है। ऐसा नहीं कि आपको फील नहीं है ये, आप जानते हो वास्ता रखने से उल्टी पड़ती है बात, अशांति होती है, पर आप अपने स्वभाववश वास्ता रखते हो। ध्यान दो, आप जानते हो मेरा बोलना किसी को पसंद नहीं आएगा, आप जानते हो एक बोलूंगा चार सुनूंगा, लेकिन स्वभाव फिर निकल आता है, फिर स्वभाव बुलवाता है, फिर स्वभाव के कारण चुप्पी नहीं रह, रही जाती, बोल बैठते हो, परेशान होते हो। अब ये स्वभाव कैसे जाए भाई? ये स्वभाव जाएगा आत्मनिश्चय से। जहां निश्चय जागेगा वहां स्वभाव चला जाएगा, पर अगर निश्चय नहीं है स्वभाव नहीं जाएगा। आप सब कुछ जानते हो, माया की कोई बात ऐसी नहीं है जो हम लोग बताएं और आपने एक्सपीरियंस ना की हुई हो। अनुभव है, आपको पता है एक बोल के चार सुननी पड़ती हैं। आपको पता है बेटा आपके पक्ष में कभी नहीं बोलेगा, बीवी के पक्ष में बोलेगा, आपको चुप करा देगा। मम्मी आप बचपन से ही ऐसे करते आए हो हमारे साथ, वो सारा बचपन से इल्जाम लगा डालेगा, है ना, सुनते आए हो। पर पता होने के बावजूद आप हट क्यों नहीं पा रहे?
क्योंकि फिर जीव भाव में आते हो, फिर उपाधि में आते हो और अनकंट्रोल्ड हो जाती है सिचुएशन आपसे। मजबूरी, मैं नहीं चुप रहा जाता। हम चाहते हैं ना बोलने पर फिर भी बोलते हैं। हम चाहते हैं हम अनकंसर्न्ड हो जाएं, पर पता नहीं क्यों हम फिर भी कंसर्न रख लेते हैं। इतने तक तो अनुभव कर चुके हो, है ना? अब आगे बढ़ो, विश्लेषण करो, इस कमजोरी का कारण क्या? इस कमजोरी का बड़ा प्यारा कारण है। छोटा सा विचार करो, संसार में किसी से प्यार करो वो तुम्हारी कमजोरी बन जाता है, भगवान से प्यार करो तुम्हारी ताकत बन जाता है। इस कमजोरी का इतना ही कारण है। कई बार बोलते हो, घर में भी बोलते हो, मैं हजार बार सोचती हूँ चुप रहूंगी, अब नहीं बोलूंगी, मुझे ही चुप नहीं आती है, क्या करूं, क्यों प्यार है ना तुम लोगों से, है ना? बोलते हो ना ऐसा, क्या मतलब है? सांसारिक प्यार कमजोरी, ईश्वरीय प्यार ताकत। तुम्हारी हर कमजोरी का कारण है संसार में अटका हुआ मोह, आसक्ति। ये नहीं चुप रहने देते, नाना नाना करते भी बक बैठते। बेटा तुम्हारी भलाई के लिए बोलता हूं। उन्होंने मांगी है सलाह अपनी भलाई की। dada bhagwan ने बोला, कोई लाख रुपया तुम्हारे आगे रखे तब एक सलाह देना, अपने शब्द की कीमत करो, पर तुम्हारे शब्द की कोई कीमत ही नहीं करता। करता है कोई कीमत? आपने देखा होगा बचपन से बच्चों को आप कैसे डराते हो, आने दे पापा को। क्यों? पापा क्या है? हवा है। क्या है पापा? दरअसल पापा सारा दिन घर नहीं, सुबह शाम मिलता है, थोड़ा बोलता है तो उसके से बच्चे डरते हैं। तुम, तुम्हारा टेप सारा दिन चलता है, बच्चे सोचते हैं तो बोलती रहती है। आखिर तुम्हें बाप के नाम से डराना पड़ता है। देखो तुम्हारे शब्द की वैल्यू खत्म है। अभी 500 और 1000 के नोट की वैल्यू खत्म है ना, तुम्हारी वैल्यू तो कब से खत्म है, नोटों को रो रहे हो। तुम्हारी वैल्यू कब से खत्म है, तुम्हारे बच्चे इतने इतने थे तब से तुम रद्दी हो उनके लिए।
उसका दोस्त भी बोलेगा तेरी मम्मी को, ए मम्मी बोलती रहती है, छोड़ उसको, आजा खेलने चलें, है ना। मम्मी बोलती रहती है, मम्मी की बात की वैल्यू ही नहीं, क्योंकि मम्मी तो सुबह से उठती है, बोलने लगती है, उठ जाओ मरो देर हो जाएगी, जल्दी करो, नहा लो, बाथरूम में बुलाने जाएगी, स्कूल बस निकल जाएगी, बाहर आ जा, जल्दी नाश्ता ठूस, है ना, लंच बॉक्स उठा, फिर वो आया दोपहर को, सो जा, धूप में मत जा, बारिश में मत जा, फिर खेलने मत जा, फिर पढ़ ले, इतना सारा बोल दी, रात को सोते सो जा, मैं सो जा। इसीलिए माँ के शब्द की वैल्यू ही खत्म है, बिल्कुल खत्म है। देख लो, बोल बोल के तुमने अपनी कीमत घटा रखी है, इसीलिए कोई फर्क नहीं पड़ता किसी को। और बेटे इतने सियाने हैं, वो बहुओं को आने से पहले बता देते हैं मेरी माँ की आदत है बोलने की। चलो हम दिखाएं, जितने बैठे इनसे पूछ लो, इन सब ने शादी से पहले नहीं, पहली रात ही बता दिया था, देख मेरी मम्मी की आदत है बोलने की, तो बुरा मत मानियो, मेरी मम्मी की आदत है टोकने की, मेरी मम्मी है ही ऐसी। चल साठ गांठ कर ली, मम्मी वो सोच रही है सास मैं अपना वो बनाऊंगी डिग्निटी बहू के आगे, पर तेरा बेटा तो पहले ही मटियामेट कर चुका है सारी तेरी डिग्निटी, वो बता चुका है उसको मेरी माँ ऐसे ही है, बोलती है सारा दिन, मम्मी की परवाह मत करियो, पापा का थोड़ा ध्यान रख लियो, बस तेरी सेटिंग हो जाएगी। हम, हमारी मम्मी को कोई नहीं पूछता, पापा भी नहीं परवाह करते, मैं भी नहीं करता। ये पहले दिन खबर जा चुकी है उसके पास। यही तो रोला है सारा का सारा। लेकिन आप सोचते हो मेरी डिग्निटी बनेगी, मैं ना जरा दिखाती हूं बहू को, दिखा लो जो मर्जी, तेरा बेटा ही बेड़ा गर्क कर चुका है, वो क्या सुनेगी, तभी तो नहीं सुनती वो लोग। अगर बेटों ने ना खराब किया होता ना काम, शायद वो चार दिन तो डरती, लेकिन उनको पहले ही खबर दी जा चुकी है मेरी मम्मी ऐसी है, मेरी मम्मी बोलती है, बुरा मत मानियो, मेरी मम्मी कुछ भी बोले, और परवाह भी मत करियो, मम्मी बोलेगी पर तू अपना काम कर लियो जो करना है। ये छूट उनको मिलती है। जब अंदर से आपकी सारी इमेज खराब की जा चुकी है, कौन सी इमेज बनाने के चक्कर में घूम रहे हो? क्या करना है अभी? ना आपके शब्द की परवाह है, ना आपके ओहदे की परवाह है। पण अगर आप एक कहना मानो, मौन धारण करो, फिर भी आपकी थोड़ी इज्जत हो जाएगी घर में, ये हम फिर भी बता सकते हैं। अगर आप थोड़ा मौन धारण कर लोगे ना, अनकंसर्न्ड हो जाओगे, फिर भी थोड़ा आदर मिलने लगेगा। बाकी बोलत बोलत भय विकारा, ये अपनी कमजोरियों को जीतो। आपकी कमजोरी है बोलना, आपकी ताकत है मौन। कुछ ही हो रहा है, एक बार मौन रह के देखो। जो कम बोलता है ना उसको सब सुनते हैं, जो ज्यादा बोलता है उसको कोई नहीं सुनता। और जितना मौन भंग होगा आपका अभ्यास भी भंग होगा। बड़ी सीधी सी बात है। जगत में सतबुद्धि रखोगे तो बोलोगे, जितना बोलोगे उतना अभ्यास भंग होता जाएगा। इसीलिए बोलने की जरूरत नहीं। जितना वास्ता रखोगे अंदर आत्मा भूल जाएगा। जरूरत नहीं कहीं वास्ता रखने की। ये जगत तो फिर भी ऐसे चलेगा, पर मेरे जीवन का जो एक एक क्षण बीतता जा रहा है, क्या ये मुझे वापस मिलेगा? मेरे जीवन का जो एक एक दिन खत्म होता जा रहा है, ये मुझे वापस मिलेगा? मुझे आत्मनिश्चय पक्का नहीं हुआ, जगत में इतना मन रख के बैठा हूं, अभी मेरा अंतिम समय आ गया तो मेरा क्या होगा? ये विचार किया थोड़ा सा? जब ये विचार करोगे तो बात बनेगी, वरना बात नहीं बनेगी। ज्ञान का अभ्यास करो, और ज्ञान में पहली बात मौन है। रोज कहा जाता है, जब आपका मन कहे मुझे किसी को सिखाना है तो अपने आप को समझा देना कि तुझे सीख की जरूरत है कि तुझे किसी को नहीं सिखाना है। जब तेरा मन कहे किसी को सलाह देनी है तो अपने आप को कहना कि तुझे सलाह की जरूरत है कि तेरी सलाह की किसी को जरूरत नहीं है। अक्सर चलती हैं बातें, पर फिर भी आप उलझते हो जा जाके। क्यों उलझते हो? रिलैक्स होकर के रहो। हमारे पास अपने प्रॉब्लम्स कोई नहीं है, हम अपने ज्ञान में, अपने आनंद में बहुत अच्छे जी सकते हैं। पर पता है दिक्कत क्या है? हम दूसरों के फटे में टांग अड़ा के गिरते हैं रोज।
अपनी दिक्कत क्या है बताओ? पूरा दिन आप अपने ज्ञान में, आनंद में बड़े आराम से जी सकते हो, पर जब टांग अड़ाते हो ना दूसरों के फटे में, फिर गिरते हो मुंह के भार, फिर होती है दिक्कत। अपने आनंद में रहो। क्या देखना है, क्या समझाना है, क्या संभालना है? ज्ञानी सगल के मद सगलता उदास, न्यारा बैठा है सबसे, कोई वास्ता ही नहीं है। क्यों वास्ता रखें? वास्ता रखेंगे तो फंसेंगे, पर कोई वास्ता रखने की जरूरत ही नहीं है। बेवास्ते होके जियो, सब बहुत अच्छा है, बल्कि साइन कर दो सब बहुत अच्छा है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। क्यों चिंतन लेना किसी के स्वभाव का? और बिगाड़ सबसे बड़ा ये होता है, किसी के स्वभाव का चिंतन लेते ही अपना स्वभाव बिगड़ना शुरू हो जाता है। कभी भी अनुभव करना, किसी के विकार का चिंतन करो, किसके स्वभाव का चिंतन करो, आपका अपना स्वभाव बिगड़ना शुरू। क्या जरूरत है? घाटे का सौदा करते हो, वो ऐसे करता है वो, अच्छा बहुत हिम्मत भी नहीं है सामने बोलने की, अंदर ही कुड़ते हो, तो क्या जरूरत है कुड़ने की भी? फिर अपने मन से पूछो, जब मैं कह भी नहीं सकता हूं, कहूंगा तो उल्टा ही पड़ेगा, तो इससे बेहतर है फिर मैं छोड़ूं परे उस बात को। अब जिन लोगों ने देखा भाई हम नोट बदल भी नहीं सकते हैं, बदलेंगे तो पकड़े भी जाएंगे, तो नाली में डाल आए, नदी में डाल आए, जला दिए, जान छुड़ाई अपनी। आप अपनी जान छुड़ाओ ना, बहुत सीधी बात है, अपनी जान छुड़ाओ। जब मुझे मालूम है कोई चीज मुझे रिएक्ट करती है तो हम नहीं खाते ना। कोई कितनी कह दे बड़ी टेस्टी बनी हुई है, होगी जी, हम नहीं खाएंगे। क्यों नहीं खाएंगे हम? क्योंकि हमें नुकसान करती है। पर चिंतन, पर चर्चा, पर दोष देखना, ये सब मुझे एलर्जी करता है कि नहीं करता? नुकसान करता है ना। तो जब ये मुझे नुकसान करता है तो मैं अपने आप को इस सब से बचा के क्यों ना चलूं?
बड़ी सीधी बात है। अपने आप को इन सब चीजों से बचाते हुए निकल जाओ। अब आपका अभ्यास ये होना चाहिए, मेरे अंतर सृष्टि में जगत का एक ख्याल भी प्रवेश ना करे, यह अभ्यास होना चाहिए। यह अभ्यास होना चाहिए, देखते हुए भी कुछ ना दिखे मुझे, सुनते हुए भी कुछ ना सुने मुझे। आराम से बैठो। कईयों के घर में होते जेंट्स लोग बिल्कुल अनकंसर्न, किसी भी बात में नहीं पड़ते, लड़ लो, भिड़ लो, मर लो, जी लो, आते ही नहीं बीच में। ऐसे बन जाओ, किसी बात के बीच में घुसना ही नहीं है। क्या करोगे घुस के? हम लोग ना कभी-कभी अपनी बेइज्जतियों का इंतजाम भी खुद करते हैं। पहले मन चलाते हो, उसके बाद फिर बीच में कूदते हो, फिर बैठ के रोते हो। कितना नुकसान करते हो, कितना चिंतन करते हो जगत का, और फिर बातें छाती पे लिखी पड़ी हैं। फिर कोई बहन मिले, कोई भाई मिले, कोई सुनने वाला मिले, फिर उसको सुनाते हो। कोई कह तो दे तेरी बहू बड़ी अच्छी, तेरा बेटा, बस जी बस, मुझे पता है, जो गुजारा करता है ना उसको पता होता है। हाँ, दूसरों के लिए तो अच्छे ही हैं, कोई आ जाए उसके लिए तो बहुत अच्छे हैं। कड़वाहट कहाँ से आ रही है? अंदर पड़ा है ना, बदबू मार रहा है ना वो। अब भगवान कब देखोगे? अच्छा ये बताओ। और तुम्हें जो इतना सारा कुछ लगा पड़ा है, इतने दुखी हो, तुम आत्मा हो, आनंद स्वरूप हो। आनंद स्वरूप भगवान के अंदर क्या जगत के विचार होंगे? जहां गुलाब जल बहना चाहिए वहां गंदी नाली क्यों बह रही है? जहां आनंद होना चाहिए वहां सुख दुख के खेल क्यों हैं? जरा अपने से पूछ के देखो। ये शोर कहां से आया? मेरे ही ख्वाब ख्यालों ने दुई का शोर पाया है। अपने ही ख्वाब अपने ही ख्याल, द्वैत का शोर डाल दिया इन्होंने। पर अभी अद्वैत आत्मा में स्थिति बनाई जा सकती है अपनी।
जैसे एक पिक्चर देख के इग्नोर कर देते हो सारे सीन्स, बाहर भी जो सीन हो रहे हैं ना, ये भी इग्नोर करते जाओ। ये पिक्चर ऐसे ही बनी हुई है, अब आप पिक्चर को बदल तो सकते नहीं, ऐसे ही बनी हुई है। चलो भाई, जा भी पहुंचे हैं सिनेमा हॉल, अब देखनी पड़ेगी, कोई बात नहीं। बी सीयर not doer, देखने वाले बनो। ये सब खेला चल रहा है भगवान का। गांव में आता था खेला, आता है ना गांव में खेला आता है, फिर वो नौटंकी करते हैं, कुछ करते हैं। ये भगवान का खेला चल रहा है। देखो, भगवान में रहोगे तो भगवान का खेला दिखेगा, आत्मा में रहोगे तो जगत मिथ्या समझ में आएगा, वरना नहीं आने वाला। जिसका निश्चय है अपने स्वरूप में, उसी को समझ आएगा ये खेल है। और जिसका अपने स्वरूप में निश्चय ही नहीं है, उसको कैसे खेल दिखेगा? फिर बोलेगा सच है शायद। तो अपने स्वरूप में रमण करो, अपने स्वरूप में जागृत रहो। अगर आप पिक्चर देखने गए, नाटक देखने गए और आपने कुछ रिएक्ट किया तो लोग आप पे हंसेंगे। वो ईश्वर चंद्र विद्यासागर बना ना पागल, उसी का लिखा नाटक कॉलेज के बच्चों ने प्ले किया और उसको बुलाया, गया देखने। वहां एक लड़का छेड़छाड़ कर रहा था लड़की से नाटक में, ये जूता उठा के उसको मारने चला गया। वो लड़का बोला ये जूता इनाम दो। काहे का इनाम? मैंने इतनी सच्ची एक्टिंग की, तेरे जैसे नाटक लिखने वाले को भुला दिया। अब ज्ञान के हिसाब से तुम भी आधारभूत हो सृष्टि के, नाटक लिखने वाले। अब ये दुनिया के लोग ऐसी एक्टिंग करते हैं तुम्हें भुला डालते हैं। तुम जूते लेके पहुंच जाते हो क्रोध करने, फिर वो हंसते हैं। यही ज्ञान पक्का किया है। ओहो, मैं तो भूल ही गया ज्ञान। वो बेचारा ईश्वर चंद्र विद्यासागर भूल ही गया कि ये तो नाटक है, सच मान के घुस गया। अब आप भी मानते हो सच, कभी क्रोध में आते हो, कभी जोश में आते हो, कभी कुछ करते हो, जरूरत ही नहीं जिन चीजों की वो करते रहते हो। जरूरत है क्या? जरूरत ही नहीं है।
ये तो सब खेल खेल की तरह चलेगा, चलने दियो। तू क्यों इंज बैठी, तुम क्यों बैठे हाथ रख के ऐसे? ये तो तमाशा है, तमाशा है ये दुनिया, जिसदा भेद ना पाया ऋषियां मुनियां। ज्ञानी उस दी गहराई विच मोती टोल देनी सही हो सच्ची मुच्ची। आत्मा का मोती ढूंढ लो, बाकी तो ये दुनिया तमाशा है, चल रहा है तमाशा, देखो कोई कोई तमाशा कर रहा है, कोई कोई तमाशा। कभी देखो ना, तुम अपने स्वरूप में खड़े होके सब तमाशा नजर आएगा। कोई भाग रहा है, कोई बैठा है, कोई हंस रहा है, कोई रो रहा है, किसके घर बच्चा हो गया, किसके घर शादी होगी, ऐसे तमाशा तमाशा सजाया हुआ दुनिया वालों ने। बारात निकलती है तो झांकी दिखेगी तुम्हें, तमाशा सजाए जा रहे हैं। शादी उसकी, तुम क्यों नाच रहे हैं पता नहीं, पर नाच रहे हैं। भाई ये घोड़ी पे ही चढ़ के क्यों जा रहा है पता नहीं, पर जा रहा है। कुछ नहीं पता, तमाशा चल रहा है सारा। कारण कोई नहीं दुनिया वालों के पास भी, पर करे जा रहे हैं। अजब तमाशा है ये दुनिया, पर तुम्हें लगती है सच। इनमें कुछ साच्यो नहीं नानक बिन भगवान। कुछ सच नहीं है, एक भगवान सच है बस, बाकी कुछ सच नहीं है। कूड़ कूड़ कूड़, कैसे गुरु नानक साहब ने लिखा, कूड़ राजा कूड़ प्रजा कूड़ सब संसार। पर तुम कहते हो मैं मम्मी सच्ची, ये बच्चा सच्चा, फिर इसकी शादी सच्ची, फिर बहू सच्ची, फिर पोता सच्चा, फिर पोती सच्ची, फंसे ही पड़े सब में। सच मान मान के तो फंसे पड़े हो, सबको सच माना हुआ, सच मान के उलझ रहे हो। अब अभ्यास करो कि कारण आने से पहले ही जागृति हो। ये कोई खुशी की बात नहीं है। तुम मन में ख्याल ले आए, फिर भगवान की वाणी चल गई और तुम खुश हो गए, वाह वाह वाह। मजा ये कि तुम जीत के आओ, तुम्हारा अनुभव भगवान की वाणी से मैच करे, तब है आनंद। ये कब तक कहोगे?